नमस्कार, आप देख रहे हैं N B C चौबीस, मैं हूं आदेश पुरी। बीपीएससी सड़सठवीं पेपर लीक मामले में आज खबरें चली, हमने भी चलाया कि गया के पूर्व जिलाधिकारी अभिषेक कुमार सिंह रडार पे हैं, ई ओ यू के रडार पे हैं और बहुत जल्द उनसे पूछताछ हो सकती है, क्योंकि ई ओ यू को कुछ ऐसे साक्ष्य मिले हैं, कुछ ऐसी जानकारियां मिली हैं जो काफ़ी असहज लग रही है। असहज इन the sense आपको बताएं कि रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज जो कि गया के डेल्हा में है, वहीं से पेपर लीक होने की बातें सामने आई। कॉलेज के प्रिंसिपल हैं शक्ति कुमार, उन्होंने स्वीकार किया कि उन्होंने क्वेश्चन पेपर का फोटो लिया और उसे सर्कुलेट किया और इसी क्रम में जब जांच कर की जा रही थी, पूछताछ की जा रही थी शक्ति कुमार से, तो बहुत सारी जानकारियां सामने आई हैं जो कि संदेहास्पद बनाती है डी एम को पेपर लीक में। आपको बताएं कि जो जानकारियां मिल रही है उसके मुताबिक कि क्राइटेरिया पूरी न करने के बावजूद भी कैसे कैसे रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज को बीपीएससी का सेंटर बना दिया गया। इसमें प्रश्न ये भी है कि डी ई ओ यानी कि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर ने रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज को सेंटर बनाने के लिए रिकमेंडेशन नहीं किया था, बावजूद इसको सेंटर बनाया गया। आपको हम ये भी बताएंगे कि कैसे आखिर आ, लाइसेंस दे दिया गया, आर्म्स लाइसेंस शक्ति कुमार को डी एम के द्वारा ही। और फिर से आपको बताएं कि रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज एक ऐसा कॉलेज था जिसमें ना कोई टीचर था, ना कोई स्टाफ था, ना कोई अकाउंटेंट था। शक्ति कुमार कहा जाए तो वन मैन आर्मी था, वही सब कुछ था। जब जैसा काम का जरूरत उस समय शक्ति कुमार ही वो काम करता था, चाहे वो प्रिंसिपल का काम हो, अकाउंटेंट का काम हो, ये जो भी काम हो। आपको विस्तार में बताते हैं। आपको बता दें, गया के पूर्व डी एम अभिषेक सिंह आर्थिक अपराध इकाई की जांच के दायरे में आ गए हैं। वे लगातार सवालों में घिरते जा रहे हैं और मामला जो है वो बीपीएससी के सड़सठवें पेपर लीक से संबंधित है। गया के डेल्हा से रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज के प्रिंसिपल और जदयू नेता शक्ति कुमार की गिरफ्तारी के बाद गया के पूर्व डी एम का नाम सामने आया है। जो सूत्र हैं उनका दावा है कि जांच के दरमियान जो परिस्थितियां बनी उनमें एक के बाद एक कई सवाल खड़े हो गए हैं, जिसका जवाब सिर्फ पूर्व डी एम अभिषेक सिंह ही दे सकते हैं। आने वाले दिनों में इनसे पूछताछ हो सकती है, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल है कि बगैर किसी रिकमेंडेशन के शक्ति कुमार के कॉलेज को बीपीएससी के सड़सठवें एग्जाम का सेंटर कैसे बनाया गया।
जेल में बंद रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज के प्रिंसिपल शक्ति कुमार ने ही क्वेश्चन पेपर को लीक किया। जब यह बात सामने आई तब से ई ओ यू शक्ति कुमार की कुंडली खंगाल रही है। इसी दरमियान पता चला कि शक्ति कुमार और गया के पूर्व डी एम के बीच बहुत ही मधुर संबंध है। शक्ति कुमार का कॉलेज बीपीएससी जैसे बड़े एग्जाम सेंटर बनाए जाने के क्राइटेरिया को पूरा नहीं करता था। पाँच सौ से छह सौ कैंडिडेट की बैठने की व्यवस्था वहां नहीं है। बावजूद इनके रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज को सेंटर बनाया गया। दो हज़ार उन्नीस से लेकर अब तक सिपाही बहाली, I T I, polytechnic, engineering, forest guard, B P S C के पैंसठवीं, छियासठवीं और सड़सठवीं सहित कुल दस एग्जाम वहां पे हुए। सूत्र बताते हैं कि बीपीएससी के सड़सठवें एग्जाम की बात हो या इससे पहले एग्जामों की, सेंटर बनाने का फैसला पूर्व डी एम अभिषेक सिंह का ही था। आपको बता दें कि अमित परत, जो कि गया के डी एम के ओ एस डी हैं, अभिषेक सिंह के टाइम में भी यही ओ एस डी थे। उन्होंने ई ओ यू पटना, उनको पटना में ई ओ यू ने बुलाया और सूत्रों के अनुसार इनसे भी कई सवाल पूछे गए, जिसमें इन्होंने बताया कि शक्ति कुमार के कॉलेज को सेंटर बनाने के लिए गया के जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं आया था और न ही इस मामले में कोई फाइल बनी थी। सीधे तौर पर उस वक्त के डी एम की अनुशंसा बीपीएससी को भेजी गई थी। अब ई ओ यू इस मामले पर गया के वर्तमान डी एम से फाइल की डिमांड कर दी है। आपको बता दें कि गया के पूर्व डी एम इस कदर शक्ति कुमार पर मेहरबान थे कि उन्हें हथियार का लाइसेंस तक दे डाला, जिसे वर्तमान डी एम ने कैंसिल कर दिया। जब भी अभिषेक सिंह से ई ओ यू पूछताछ करेगी तब उनसे यह भी पूछा जाएगा कि किस आधार पर उन्होंने शक्ति कुमार को हथियार का लाइसेंस दिया था। इसका डिटेल्स उनसे मांगा जाएगा। उनसे पूछा जाएगा कि हथियार के लाइसेंस के लिए शक्ति कुमार की तरफ से आवेदन कब और किस तरह से दिया गया था। पेपर लीक करने वाला Shakti Kumar one man army बना हुआ था। रामशरण सिंह कॉलेज में वो एक साथ कई रोल निभा रहा था। जब इस बात का खुलासा जांच के दौरान हुआ तो ई ओ यू की टीम भी आश्चर्य में पड़ गई। सूत्रों के अनुसार शक्ति कुमार कॉलेज का प्रिंसिपल तो था ही, इसके साथ ही साथ वो खुद को कॉलेज का क्लर्क और अकाउंटेंट भी बना बना हुआ था। यहाँ तक कि बीपीएससी सहित वहाँ हुए सभी एग्जामों में वो वीडियोग्राफर भी बन जाता था और कैमरे से रिकॉर्डिंग भी करता था। इसके कॉलेज में कोई प्रोफेसर या कोई टीचर नहीं है। एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए बाहर से इन्विजिलेटर को हायर करता था। तो आप समझ सकते हैं कि कैसे कैसे सेंटरों को बीपीएससी का सेंटर बनाया गया, कैसे कैसे कॉलेज जहां पर न शिक्षक है, न कर्मचारी है, न अकाउंटेंट है, कुछ भी नहीं है, बावजूद उसको सेंटर बना दिया गया। और आपको बताएं कि सबसे बड़ी बात जो मीडिया रिपोर्ट्स में निकल के आ रही हैं कि डी ई ओ ने उस कॉलेज को सेंटर बनाने के लिए रिकमेंडेशन नहीं भेजा था। बावजूद इसके डी एम साहब ने उस कॉलेज की फाइल बीपीएससी को भेज दी। और यही नहीं, दस परीक्षाओं का आयोजन हो चुका है, पैंसठवीं, छियासठवीं, बिहार सिपाही का, पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग, इन सभी परीक्षाओं का यहाँ पर आयोजन हो चुका है और दो हज़ार उन्नीस से ही आयोजन हुआ है। और आपको बता दें कि दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार बाईस के फरवरी तक या मार्च तक अभिषेक कुमार सिंह गया के डी एम थे। ऐसे में उनसे पूछताछ काफ़ी अहम हो जाती है। अब वही बता पाएंगे कि आखिर रामशरण सिंह इवनिंग कॉलेज पर उनकी इतनी मेहरबानी क्यों थी, शक्ति कुमार पर इतनी मेहरबानी क्यों थी, उन्हें लाइसेंस क्यों दिया गया, कब आवेदन किया गया और क्या जांच भी कराई गई थी। बहुत सारे प्रश्न हैं जो कि आई ए एस साहब को देना होगा, पूर्व जिलाधिकारी को देना होगा और जो भी अपडेट होगा हम आपको ज़रूर बताएंगे। और बताएं आपको कि ये सारी खबरें जो है मीडिया रिपोर्ट्स के माध्यम से, सूत्रों के माध्यम से निकल के आ रही है। जो भी अपडेट होगा हम आपको देंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।